All right and welcome to all. आज हम करने वाले हैं फिफ्थ पार्ट, यानी कि UnitedNation के हमने टोटल चार पार्ट कर लिए, चार जो मेन ऑर्गन होते हैं, ठीक है। एक UnitedNation, उसके चार मेन ऑर्गन हैं। कौन सा है? सबसे बड़ा भाई UnitedNation जनरल असेंबली, उससे छोटा भाई बट पावर भी है उसके बाद UnitedNation सिक्योरिटी काउंसिल, फिर है इसके बाद इकोसॉक, जिसके बारे में ऑलरेडी video बना चुके हैं, ये सब आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और कल हमने किया था सेक्रेटरीट, ठीक है। अब ये चार जो मेन ऑर्गन है वो हमने कर लिए। आज पांचवा ऑर्गन करेंगे International Court of Justice, जो कि एक लास्ट ऑर्गन होगा। आप कहेंगे छह ऑर्गन होते हैं, यस मैं कहूँगा हाँ छह ऑर्गन होते हैं, बट जो छठवां ऑर्गन है ट्रस्टीशिप काउंसिल, उसको डिसबैंड कर दिया गया है, ठीक है, क्योंकि वो तब बनाई गई थी जब टेरिटरीज कंट्रोल किया करते थे, ठीक है। उसके बारे में हम सिक्स्थ पार्ट में, और वैसे हम पहले पार्ट में भी उसके बारे में बात कर चुके हैं, ठीक है, कि ट्रस्टीशिप काउंसिल को क्यों डिसबैंड किया गया। बट आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट topic है, आज के हिंदू एडिटोरियल में भी ये आया हुआ था, ठीक है, क्योंकि केन एनर्जी जीत चुकी है इंडिया से, 1.4 बिलियन डॉलर इंडिया को देने पड़ेंगे, ठीक है, ऐसा पीसीए ने कहा डिसीजन सुना के। ओके, इसके साथ साथ ये तो बुकिश नॉलेज हो गई, उसके साथ साथ हम जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है, जो एक्चुअल में थोड़ा सा आपको UPSC prelims के लिए एक्स्ट्रा रिसर्च करनी पड़ती है, उस notes को भी डिस्कस करेंगे। आपको टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ अभी हमारा चल रहा है SUPER 50 का batch, जो भी 2021 की prelims की तैयारी करना चाह रहे हैं, उनको गाइडेंस नहीं है, रेफरेंस बुक में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हो रही है समझने में, बहुत सारी वीडियोस उनको नहीं मिल पा रही हैं, तो SUPER 50 का batch यही है आप लोगों के लिए। लेना बहुत सिंपल है, इसकी प्राइस है 2249 रुपीज़। इस पर क्या मिलेगा आपको? पूरा static, यानी कि जितनी भी रेफरेंस बुक हैं, polity के लिए लक्ष्मीकांत, history के लिए स्पेक्ट्रम, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको बताए जाएंगे। इंपॉर्टेंट topic के साथ हर एक topic में आपको वॉइस नोट मेरे द्वारा दिया जाएगा। प्लस current afffair, हम जनवरी से लेके जून तक, 27 जून यानी कि पूरे जून मंथ तक हम पूरे डेढ़ साल के current afffair भी कवर करेंगे, ठीक है, जो जो इंपॉर्टेंट है। प्लस क्योंकि आपको द हिंदू एनालिसिस तो आपको मिलता है, उसके साथ साथ हम आपको एक डेढ़ साल के current afffair करवाएंगे, ठीक है। प्लस geography थ्रू मैप्स हम करवाएंगे, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की सीरीज अभी चल रही है, एक टेस्ट सीरीज हम कराएंगे मार्च, मिड मार्च से विजन आईएएस की, फोन गाइडेंस मिलेगा आपको और हर एक topic का एक्सप्लेनेशन मिलेगा। ओके, नाउ लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर Google पे या phone पे कर सकते हैं। जो भी आप पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर हमें whatsapp करनी है। उसके बाद हम आपको ऐड कर लेंगे अपने प्राइवेट ग्रुप से। हमारे SUPER 50 के दो batch हैं, SUPER 50 2021 के दो batch हैं, उसमें से पहले batch में ऑलरेडी 50 में से 40 मेंबर आ चुके हैं। 2022 के लिए जो 2022 में देना चाह रहे हैं उसमें 6 मेंबर जुड़ चुके हैं, ठीक है। अब 2022 वाला है prelims प्लस मेंस, ठीक है, और 2021 वाला जो देना चाह रहे हैं उनको ये prelims की चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जब भी ये video देख रहे हैं आप भी इस पूरे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज का topic रहने वाला है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, International Court of Justice. Okay, नाउ सबसे पहले UnitedNation का अगर मैं बोलूं एक जुडिशियल ऑर्गन क्या है, अगर मैं बोलूँगा सिंपल भाषा में जिससे आपको समझ में भी आए, मैं कहूँगा एक पूरे वर्ल्ड लेवल पर कोई सुप्रीम कोर्ट है क्या? आप कहेंगे यस, एक जुडिशियल ऑर्गन है UnitedNation का जिसे वर्ल्ड कोर्ट भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे मैं कहूँगा भारत में आप हाईएस्ट अदालत जाते हैं तो आप कहेंगे यार मैं सुप्रीम कोर्ट तक घसीटूंगा तुझे। वैसे ही अगर वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करें जहां दुनिया भर के देश आते हैं वहां पर आप International Court of Justice जा सकते हैं, यानी कि ये एक UnitedNation का जुडिशियल ऑर्गन है जिसे वर्ल्ड कोर्ट कहा जाता है। एक खास बात यह है कि International Court of Justice का जो हेडक्वार्टर है हेग में है, नीदरलैंड में। ठीक है, एक सिर्फ एक ही प्रिंसिपल ऑर्गन है, छह प्रिंसिपल ऑर्गन में से सभी के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में लोकेटेड है। आप आंख बंद करके, बंद करके न्यूयॉर्क आप कर लेना, ठीक है। बाकी सिर्फ एक ICJ का है हेग नीदरलैंड में, बाकी सभी जितने भी प्रिंसिपल ऑर्गन है ना, कौन से, UnitedNation का जनरल असेंबली, UnitedNation का सिक्योरिटी काउंसिल, इकोसॉक है, एक कौन सा है सेक्रेटरीट है, आज तो ICJ पढ़ ही रहे हैं, और ट्रस्टीशिप काउंसिल, ये सबके जो हेडक्वार्टर हैं कहाँ है, न्यूयॉर्क में। सिर्फ ICJ का ही कहाँ है, नीदरलैंड में। लीगल डिस्प्यूट ये सुलझाता है, एडवाइजरी ओपिनियन भी देता है। टोटल पंद्रह जज होते हैं, नौ साल का टर्म होता है, और सबसे बड़ा भाई जो है अपॉइंट करता है इनको या इलेक्ट करता है। तो UnitedNation जनरल असेंबली, कभी भी बड़ा भाई के बारे में बात आती है तो पहली बड़े भाई की video ऑलरेडी हम बना चुके हैं, जिसने पहली video देखी है वही कनेक्ट कर पा रहा होगा कि हम बड़ा भाई क्यों कहते हैं उसे, ठीक है। ओके, UnitedNation जो सिक्योरिटी काउंसिल होता है वो नॉमिनेट करता है, वो लिस्ट बनाता है अलग अलग जगहों से in the permanent court of arbitration, और इलेक्ट कौन करता है, यूएनजीए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें पता चल गई आपको। किसी भी कैंडिडेट को अगर जज बनना है, जैसे अभी हमारे प्रेजेंट हैं दलबीर भंडारी जी, उनकी भी मैं इमेज बताऊंगा और शो भी करूंगा आपको। तो अगर किसी को जज बनना है तो यूएनजीए और यूएनएससी के एब्सोल्यूट मेजोरिटी की ज़रूरत होगी। Candidate needs to get an absolute majority both the chamber UNGA and UNSC. ये चीज़ आपको याद रखनी है। आपसे कभी-कभी पूछा जाएगा कि International Court of Justice में prelims में आपसे यही पॉइंट पूछ दिया जाएगा, क्या अगर कोई कैंडिडेट को चुना जाता है तो क्या उसको सिर्फ एब्सोल्यूट मेजोरिटी यूएनजीए ही देगी? नहीं, दोनों ही देंगी, ठीक है। इलेक्ट हालांकि यूएनजीए करेगा बट एब्सोल्यूट मेजोरिटी दोनों से आनी चाहिए। पांच जजेस होते हैं, are elected every three year, ठीक है। टोटल वैसे पंद्रह जज हैं, ठीक है। टोटल कितने जज हैं? पंद्रह जज हैं। उनका टर्म क्या होता है? नौ साल। और हर तीन साल बाद पांच जज क्या होते हैं? चेंज होते रहते हैं। और याद रखना, एक जज है दलवीर भंडारी जैसे दो बार हो चुके हैं, तो एक जज दो बार भी बन सकता है। पर ऐसा नहीं होगा कि हाँ भारत देश से दो जज नहीं जा सकते कभी भी। नो टू जजेस can be nationals of the same country, ठीक है। पंद्रह जज में से टोटल पंद्रह जज हैं, उसमें से दो जज कभी सेम कंट्री के नहीं होंगे। ओके, अब कौन-कौन से जज होते हैं देखने को मिलता है, तीन अफ्रीका, दो लैटिन अमेरिका, तीन एशिया से, पांच वेस्टर्न यूरोप और दूसरे स्टेट से, दो ईस्टर्न यूरोप से। ज्योग्राफिकल लोकेशन के बेसिस पर इनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, जजेस कहाँ से होंगे करके। ओके, दूसरा ICJ में प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट भी होते हैं। ओके, ये सीक्रेट बैलॉट से चुने जाते हैं और ये तीन साल तक का इनका ऑफिस, जो कार्यकाल आप कह सकते हैं, तीन साल तक का होता है। यूएनएससी के पांच मेंबर होते हैं परमानेंट, आप सबको पता है। तो इन पांच मेंबर के अगर आप देखोगे, इन पांच मेंबर के हमेशा इन देशों से हमेशा जज आपको देखने को ही मिलेंगे। एक एक्सेप्शन है चाइना का, 1967 से 1980 के बीच। इस दौरान चाइना ने खुद अपने कैंडिडेट को ही नॉमिनेट नहीं किया, तभी नहीं आया। बल्कि अगर आप हमेशा देखोगे तो यूएनएससी के जो पांच परमानेंट मेंबर हैं वहां से जज आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। ओके, अब एक समझने वाली क्या बात है कि International Court of Justice खुद टांग नहीं अड़ाएगा। इसका मतलब क्या होता है, सपोज इंडिया और पाकिस्तान जब दोनों चाहेंगे कि International Court of Justice में हमारा मामला सुलझे तो तभी सुलझाएंगे वो। कुल, कुलभूषण वाला केस है ना, अभी हमारे जो नेवी पर्सन है उनको कंसुलर एक्सेस मिली हुई है, ठीक है, वहाँ पर अभी तो उनको डेथ सेंटेंस दिए जाने की बात की गई थी, फिर उसके बाद भारत कुलभूषण का जो केस है वो ICJ में ले जाता है। यानी कि जब कंट्री खुद इनिशिएट करेंगी तभी ICJ जो होगा, वर्ल्ड कोर्ट जो होगा, मैटर इनिशिएट करेगा। It can not deal with the dispute of its own motion, खुद के मोशन से वो कभी स्टार्ट नहीं करता, ये चीज़ याद रखना। Court can only hear a dispute when requested to do so by one or more state. या तो एक भारत कहे कि यार मैं ये वाला जो केस है ICJ के पास ले जाऊंगा तभी ले जाया जाएगा। ओके, नाउ जो डिसीजन सुनाया जाता है मेजोरिटी द्वारा सुनाया जाता है। सिंपल सी बात है, हर जगह का डिसीजन पंद्रह जज हैं तो मेजोरिटी जब होगी तभी सुनाया जाएगा। ओके, और president vote become decisive, always have a जज on the court. Okay, now if a country do not want to take part in the proceeding then does not have to do so unless required by special treaty provision. अब बहुत बार क्या होता है, कभी कंट्री हिस्सा नहीं लेना चाहती है, ठीक है, तो उससे ज़रूरी नहीं है कि उसको ऐसा बोलते हैं कि आपको बाउंडेशन है, मतलब ये कोर्ट ऐसा है कि यार जब आप खुद ही रिक्वेस्ट करोगे तभी केसेस सॉल्व होंगे, ऐसा खुद से कुछ इनिशिएशन नहीं करती है। ओके, ये याद रखना। बट एक बार कंट्री ने मान लिया कोर्ट का जुरिस्डिक्शन तो उसको इम्प्लीमेंट भी करना पड़ता है, उससे कॉम्प्लाई करना पड़ेगा। ओके, अब International Court of Justice के साथ साथ देश भर में और भी ऐसे कोर्ट हैं जिनका नाम मैं बोलूं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। अब आईसीसी के बारे में पूछा जाएगा आपसे, दो चीज़ें पूछी जा सकती हैं, International Court of Justice और international court criminal court ICC. अब आईसीसी के बारे में एक खास बात यह है कि ICC are not under the umbrella of ICJ and it is a legally and functionally independent from UnitedNation. ये UnitedNation से का कोई ऑर्गन नहीं है। अगर आपसे एक, एक मार्क्स में फंसाया तो जा सकता है कि UnitedNation का क्या के अंदर आता है आईसीसी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट? नहीं, आप कहेंगे नहीं। क्या ICJ के अंदर आता है? आप कहेंगे नहीं। ठीक है, ये अपना अलग से लीगली और फंक्शनली ये अपने से इंडिपेंडेंट काम करता है, ये चीज़ याद रखना। UnitedNation से इसका कोई नाता नहीं है, ठीक है, दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, चचेरे भाई भी नहीं है ये लोग, ठीक है, कुछ नहीं है। अब हम बात करते हैं इंडिया और ICJ के बारे में। दलबीर दलबीर जो भंडारी जी हैं उनको रीइलेक्ट किया गया है, दोबारा जीते हैं। India recently won the plea against the Pakistan to grant consular access to Indian national Kulbhushan Jadhav. आप सबको पता है कुलभूषण जाधव को अभी काउंसलर एक्सेस देखने को मिली, पाकिस्तान ने दे दी। ऐसा ICJ ने बोला कि काउंसलर एक्सेस मिलनी चाहिए। काउंसलर एक्सेस का मतलब क्या होता है, बहुत सिंपल है। सपोज कुलभूषण जाधव को यहाँ पर पाकिस्तान ने अपने जेल में डाला हुआ है, तो काउंसलर एक्सेस का मतलब क्या होता है, हमारे भारत के कुछ लोग होंगे जैसे पुलिस वाले मान के चलो, तो अगर वो पाकिस्तान जाते हैं तो उनको अकेले में मिलने दिया जाएगा। कभी कभी क्या होता है, इसका भी ब्रिज कर रहे हैं पाकिस्तान वाले, कभी सीसीटीवी लगा देंगे, कभी अपना एक सिपाही रख देंगे, उनकी जब बातें होंगी। कॉन्सुलर एक्सेस का तो मतलब ये होता है, सिंपल सी बात कि यार दो लोगों को बिठाया जा रहा है, एक अपने कुलभूषण जाधव जी हैं और हमारे भारत के कोई सिपाही जा रहे हैं या एम्बेसडर जा रहे हैं या कोई बड़ा हमारा ऑफिसर जा रहा है जो कुलभूषण जाधव से अकेले में बात करना चाहता है, तो इसे कहते हैं कंसुलर एक्सेस। बट पाकिस्तान तो आपको पता ही है, मानता नहीं है वो कभी बात, अपनी चलाते रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, या तो वो सीसीटीवी जैसा मैंने बोला, या सिपाही को रख देते हैं कांस्टेबल को। तो इसी चीज़ में कॉन्सुलर एक्सेस हमारी ICJ ने ग्रांट की कि भाई आप जाओ और कुलभूषण जाधव से मिल लो। और कुलभूषण जाधव का एग्जीक्यूशन फिक्स किया था कि इनको फांसी देनी चाहिए, डेथ सेंटेंस देनी चाहिए। ICJ ने ये भी भारत के फेवर में ही केस सुनाया। ओके, तो यहाँ तक आपने ICJ के बारे में पढ़ लिया। अब रिसेंट डेवलपमेंट कुछ बताऊं तो हालांकि उतना ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। रिसेंट डेवलपमेंट है जैसे चैगोज आइलैंड इशू है। It state that UK government is under a obligation to end its administration of Chagos archipelago. Archipelago क्या होता है, आइलैंड का पूरा ऐसे समूह, ठीक है। तो यहाँ पर वही है कि दो देशों के बीच में या यूनाइटेड किंगडम का पहले उस पर जो है क्लेम रहा करता था, बट ICJ ने कहा कि नहीं, आप पे आपका क्लेम नहीं रहेगा। ओके, तो ये सब चीज़ें देखने को मिल गई। और दूसरा क्या है, ICJ ordered the US to lift some of the economic sanction it has imposed on Iran. US ने, आप सबको पता है, ईरान का जब न्यूक्लियर डील चल रही थी उस पर सैंक्शंस लगाए थे। आ, बाकी अभी ये बोला गया है कि यूएस को हटाने चाहिए ईरान पर सैंक्शंस, ICJ ने ये ऑर्डर दिया है। ओके, तो ये हो गई ICJ के बारे में जो हमने आ, जो है डिटेल में पढ़ा International court of justice के बारे में। ओके, अब हम देखिए, अब जो एक्स्ट्रा चीज़ जो है वो हम पढ़ लेते हैं अपने notes के साथ। अब बात आती है ऐसे notes जो SUPER50 में स्पेशल batch को दिए जा रहे हैं, International Court of Justice। अब ये सिर्फ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के दिए जाएंगे। आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि लक्ष्मीकांत में भी जो भी सपोज फंडामेंटल राइट आप देखेंगे क्वेश्चन तो बुक से कभी नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। हालांकि 2020 में बुकिश पूरा था polity के क्वेश्चन, बट आपको कहीं ना कहीं हर एक topic में हल्की सी रिसर्च करनी पड़ती है। तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की वही रिसर्च मैं आपको बताता हूँ। अभी करंट मेंबर बात करूँ, भारत से हैं दलवीर भंडारी जी। मैं कहूँगा क्या कोई दूसरे जज हो सकते हैं? आप कहेंगे नहीं, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि दो जज कभी सेम नेशन से नहीं हो सकते हैं करंट वाले। जो भारत के हैं ये दलबीर भंडारी जी की इमेज देख लीजिए आप, ठीक है, ये हैं और 2012 से ये रहे हैं जज और रीइलेक्ट हुए हैं इस बार भी 6 फरवरी 2018 को। अब यहाँ पर बात क्या आती है, एक आर्टिकल 33, जैसे संविधान के हमारे बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं वैसे ही UnitedNation के चार्टर में भी आर्टिकल्स लिखे हैं। ओके, नाउ यहाँ पर ये बात करता है आर्टिकल 33 से। यहाँ पर ये बात करते हैं कि आर्टिकल 33 के अकॉर्डिंग एक ऐसी बॉडी बनाई जाएगी, यहाँ पर अभी डायरेक्टली ICJ के बारे में बात की जा रही है कि जो दो देशों के बीच में नेगोशिएशन, इंक्वायरी, मीडिएशन, मध्यस्थता, कॉन्सिलेशन, आर्बिट्रेशन, ये सब मामले सुलझाएगा। ये आर्टिकल 33 में लिखा गया है। देखिए अब बात क्यों ज़रूरी है इसको करने की, मैं कहूँगा ICJ एक खुद में ही UnitedNation का मेन ऑर्गन है, तो उसमें किस UnitedNation के चार्टर के किस आर्टिकल में लिखा गया है ये पूछा जा सकता है, ठीक है। इसको दे देंगे तो आप उसमें ये नहीं कह सकते यार यूपीएससी ने ये कैसे दे दिया। हम तो वो तक तैयार करके ले जाएंगे जो एक्सपेक्टेड हो सकता है, ठीक है, क्योंकि यार इतने सालों से UPSC कंडक्ट कर रही है, वो अगला नया क्या पूछ सकती है, ठीक है, ये हमें समझ के जाना पड़ेगा। अब ICJ हमने पढ़ लिया, अब एक टर्म यहाँ पर आता है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। तो इसी ने केन एनर्जी के लिए, ठीक है, केन इंडिया ने से ये लॉस हार गई, इंडिया को 1.4 बिलियन चुकाने पड़े, ठीक है। तो पूरा मामला क्या है आप सबको पता है, यूनाइटेड किंगडम की एक कंपनी है केन एनर्जी, और उसने भारत में अपना सेटअप किया, पेट्रोलिंग वाला वो धंधा करती थी, बिजनेस करती थी। तो भारत ने लगा दिया रेट्रोस्पेक्टिव उस पर टैक्स कि यार 5 साल पहले भी आप आए हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। इस पर ये अपना मामला चला गया परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने, और इसने पूरा सुनवाई सुनाई किसके फेवर में, केन, केन एनर्जी के फेवर में, और ये बोला कि भारत आपको 1.4 बिलियन देगा। ओके, अब ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन अलग कैसे है International Court of Justice से, ये थोड़ा सा पढ़ लेंगे। पर पहले परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बहुत हद तक ये पूछे जाने की संभावना है।
सबसे पहले ये इस्टेब्लिश हुआ था, इस्टेब्लिश किया था by first international peace conference जो हेग में नीदरलैंड में हुई थी 1899 में। तो पहली इंटरनेशनल पीस कॉन्फ्रेंस हुई, इसके तहत इसका इस्टेब्लिश किया गया ये। ओके, ऑब्जेक्टिव बहुत सीधा साधा था, जितने भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट होंगे उस पर आर्बिट्रेशन करना, ठीक है, मध्यस्थता या सुलह कराना एक तरह से आप कह सकते हो। स्ट्रक्चर के बारे में बात करूं तो कोर्ट परमानेंट नेचर का नहीं है, ये याद रखना। The court is not a permanent in nature, rather it is a court selected from among a permanent panel of a arbitrator. यानी कि देखो, जैसे मैं मान के चलूँगा, ये देखो जैसे भारत है, भारत और यूके में डिस्प्यूट हो गया तो भारत के कुछ बंदे आएंगे, पांच बंदे, और यूनाइटेड किंगडम के पांच बंदे आएंगे और ये दोनों ही सुलह करेंगे। समझ में आ रहा है आपको कि कोर्ट कोई ऐसा परमानेंट नेचर का नहीं है कि यहाँ फिक्स बंदे बैठे हैं या उनका चुनाव होगा। जनरली कोर्ट खुद ही सेलेक्ट करता है अपने ही बंदों से जिनके बीच में डिस्प्यूट होता है, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात है। Each member is eligible to nominate four person who have competency in international law. हर एक मेंबर, जैसे भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में डिस्प्यूट हो रहा है तो सब लोग अपने अपने तरफ से चार बंदों को नॉमिनेट करेंगे जिनका बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेंसी इंटरनेशनल लॉ कैसा है, who are the highest moral reputation and have the ability to accept the duties of an arbitrator. Arbitrator वो होता है जो दो लोगों के बीच में सुलह कराता है। तो ये देखो, सबसे पहला prelims के लिए पॉइंट ये याद रखना, पीसीए परमानेंट इन नेचर नहीं होता। जैसे ICJ परमानेंट इन नेचर है, चुने जाते हैं, है ना, दलबीर भंडारी जी हैं परमानेंट। ऐसा नहीं कि यार चार बंदे हम भेज रहे हैं तब वो जज बनेंगे। अभी करंट के बारे में बात करूं तो 225 आर्बिट्रेटर्स हैं, छः साल उनका टर्म है, ठीक है, और वो हेग में बैठते हैं। प्रेसिडेंट ऑफ काउंसिल जो हैं नीदरलैंड के ही होंगे। और कुछ आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको एट द एंड ये बताऊंगा कि पीसीए का काम क्या है और ICJ से कैसे अलग हैं, बस। और यही चीज़ आपको जो इंग्लिश में लिखी गई है वही चीज़ आपको हिंदी में भी मिलेगी, ठीक है। तो क्योंकि हमारे साथ जो SUPER50 के batch से आ, कुछ जो बच्चे हैं, एस्पिरेंट्स हैं, वो हिंदी माध्यम के हैं, तो इसलिए भी उनको यहाँ पर हिंदी में दिया जा रहा है। अब यहाँ पर देखो, ये सबसे बड़ी बात आती है कि arbitration has remained a rather infrequent means of resolving international dispute. मान के चलो कोई दो कंट्रीज ऐसा चाहते हैं कि यार कोर्ट तक मामला ना जाए, क्योंकि कोर्ट का मामला कैसा होता है, कभी ये डेट देंगे, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। ऐसा आप भारत में भी नहीं चाहेंगे कि यार मैं सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के मामले में फंसूं, इसलिए बाहरी सुलह कराने की कोशिश करेंगे। तो सभी लोगों ने यही सोचा कि यार International Court of Justice तो है, बट मे बी इसमें तारीख पे तारीख हो सकती है। तो एक दूसरा जो पहला जब उनकी कॉन्फ्रेंस हुई थी इंटरनेशनल, पीस ऑफ कॉन्फ्रेंस हुई थी नीदरलैंड हेग में, तो वहाँ पर पीसीए को इन्होंने इस्टेब्लिश कर दिया था कि यार बाहर भी सुलह कराने का एक थोड़ा सा जरिया होना चाहिए। तो अगर कोई दो कंट्री चाहती हैं कि अलग से हमारा जो सुलह करने का या ट्रिब्यूनल बन जाए, तो इसलिए पीसीए को बनाया। The court had a very limited role for several decades. It adopted a new set of optimal rules 1992 for giving greater flexibility and greater use of its resources for arbitrating dispute between the states. ठीक है, अलग-अलग वो रूल्स फिर लाते रहे। पीसीए की जो पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी 1993 में, ताकि वो future of the court, court के फ्यूचर को डिस्कस कर सके। स्टीयरिंग कमेटी भी उन्होंने इस्टेब्लिश की है। Under the new rule the court can arbitrate dispute both within and between inter governmental organisation और बिटवीन प्राइवेट कॉर्पोरेशन। ओके, तो ये सब पूरी यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती है। The court establish a financial assistance fund to help developing nation in meeting the cost incurred in the bringing a cases before it. तो यहाँ पर ये बात की जाती है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, तो जो ये कोर्ट है, ठीक है, इस पर ये भी बात की गई कि दो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के बीच में भी सुलह करा सकती है। जैसे अभी अगर बात करें कंपनी और गवर्नमेंट के बीच में भी सुलह करा सकती है, केन इंडिया और भारत के बीच में, ठीक है। और यहाँ पर कोर्ट ये भी कहती है कि हम एक फाइनेंशियल असिस्टेंस फंड भी देंगे जो अभी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, ठीक है, जो विकासशील देश हैं, जैसे भारत और चाइना विकासशील देश हैं, अगर कभी-कभी इन पर ज़्यादा खर्चा आ जाता है, ठीक है, क्योंकि इनको मेल न्यूट्रिशन, हंगर है, गरीबी है, इन सब पर भी खर्चा करना पड़ता है, तो इसके तहत पर उनको फंड भी एलोकेट किए जाते हैं। तो बस इतना ही था पीसीए के बारे में। ओके, तो International Court of Justice भी पढ़ लिया, पीसीए भी पढ़ लिया। तो आज के इस video में इतना ही। बाकी आप ये video कभी भी देख रहे हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, और आपको बस लिमिटेड टाइम चाहिए, एक ही जगह पर कॉन्साइज notes होने चाहिए, सेम आपके पास notes होंगे, सेम आपको वॉइस नोट भी मिलेगा। तो 7505134891 इस नंबर पर आप कॉल करके अपनी SUPER 50 की जो सीट है उसको बुक करवा सकते हैं। आज की इस video में इतना ही। Thank you.